Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। एक किसी मोहल्ले में, कॉलोनी में एक चैरिटी ट्रस्ट था, यानी लोग उस ट्रस्ट से, जो एक सोसाइटी की तरह था, एक संस्था की तरह था, और लोगों की जो जिनको सहायता की ज़रूरत है उनकी मदद करते थे। जैसे मान लीजिए कभी भूखों को खाना खिला दिया, कभी किसी को कंबल दे दिए, कभी कुछ विधवाओं की सहायता कर दी, कुछ अनाथ बच्चों के स्कूल की फीस का प्रबंध कर दिया, कहीं नलका लगा दिया। ये सारे चैरिटी ट्रस्ट के काम होते हैं। और ये एक किसी इलाके में, किसी मोहल्ले में एक चैरिटी ट्रस्ट था, संस्था थी। और जो भी जिन जिन के लोगों के मकान होते थे उस मोहल्ले में, उन सबके नाम होते थे। एक प्रकार से वो सारे मेंबर्स हैं। तो एक बार इस संस्था की मीटिंग हो रही थी, एक कमेटी मीटिंग हो रही थी। तो जो मुख्य व्यक्ति था जो मीटिंग को कंडक्ट कर रहा था, चेयरमैन, तो चेयरमैन ने एक व्यक्ति से पूछा जो उसका शायद पड़ोसी ही था, उसी मोहल्ले में था। तो चेयरमैन ने उससे कहा कि साहब, हमारे जो रिकॉर्ड्स है, जो हमारे पास कागज़ है, उससे पता चलता है कि आप सचमुच में एक बहुत अमीर व्यक्ति है, बहुत पैसे वाले व्यक्ति है, लेकिन हमारी इस संस्था के लिए, औरों की मदद के लिए आपने एक भी बार कोई दान नहीं दिया, अपना हाथ नहीं खोला और कुछ भी नहीं आपने अब तक दिया। तो वो व्यक्ति जो जिसके वो कहा गया, वो वास्तव में बहुत ही कंजूस व्यक्ति था। और जब मीटिंग के मेंबर्स के सामने उसको कहा गया तो वो चिढ़ भी गया। तो उसने फिर पूछा, क्या तुम्हारे रिकॉर्ड, तुम्हारे कागज बताते हैं कि जब मेरे पिताजी मर गए तो मेरी बूढ़ी मां को बिना एक पैसा वो छोड़ गए? मेरी बूढ़ी मां पिता के मरने पे करीब करीब बैंकरप्ट थी, कंगाल थी। फिर उसने पूछा, क्या तुम्हारे रिकॉर्ड्स, तुम्हारे कागज ये बताते हैं कि मेरा एक विकलांग भाई है जो काम नहीं कर सकता, जब उसने ये दो उदाहरण दिए तो लोगों को दिल में थोड़ी सी हमदर्दी आई कि यार बूढ़ी माँ जो कंगाल थी, भाई जो विकलांग है, बड़ा बोझ है इस व्यक्ति पे। तो लोगों के मन में ये विचार उभरने शुरू हुए। फिर उसने तीसरा कहा, उसने कहा, क्या तुम्हारे कागज या रिकॉर्ड बताते हैं कि मेरी एक विधवा बहन है, मेरी अपनी सगी बहन विधवा हो चुकी है और उसके छोटे छोटे बच्चे हैं और वो उनका खर्चा पूरा नहीं कर पाती। तो जो चेयरमैन था, अब उसको बड़ी शर्म आई। उसने कहा, नहीं साहब, हमें इन बातों के बारे में मालूम नहीं था कि आपकी मदर ऐसी हालत में छोड़ दी गई, आपका भाई विकलांग है और आपकी बहन विधवा है और बच्चों का खर्चा नहीं चलता, हमें इस बातों के बारे में नहीं मालूम था। तो उस फिर कंजूस ने कहा, तो ठीक है, अब ये मुझे बताइए, जब मैं इन तीनों को भी कुछ नहीं देता, ना मां को, ना भाई को, ना विधवा बहन को, ना उसके पिताहीन बच्चों को कुछ नहीं देता, तो मैं तुम्हें क्यों दूंगा? आप देख रहे हो उस व्यक्ति की मेंटालिटी कैसी थी। लोगों को लगा होगा ये बताएगा कि जब मैं इनका भार उठा रहा हूं तो मैं तुम लोगों को कैसे दूं, लेकिन ये उल्टा ही बोल रहा था कि जब मैं उनको नहीं देता तो मैं तुम्हें क्यों दूं। एक ऐसा और व्यक्ति था जिसके बारे में प्रभु Yeshu मसीह ने बताया, और Yeshu ने उनसे कहा, चौकस रहो, लुका बारह में है, और हर प्रकार के लोभ से अपने आप को बचाए रखो, क्योंकि किसी का जीवन उसकी संपत्ति की बहुतायत से नहीं होता। उसने उनसे एक दृष्टांत कहा कि किसी धनवान की भूमि में बड़ी उपज हुई। तब वो धनवान व्यक्ति, तब वो धनवान किसान अपने मन में विचार करने लगा कि मैं क्या करूं, क्योंकि मेरे यहां अब जगह नहीं जहां अपनी उपज इत्यादि रख सकूं। और उसने कहा, मैं ये करूंगा, मैं अपनी बखारियां तोड़कर, मेरे मैं अपने गोदानों को तोड़कर उनसे बड़ी बनाऊंगा और वहां अपना सब अन्न और संपत्ति रखूंगा और अपने प्राण से कहूंगा कि हे प्राण, तेरे पास बहुत वर्षों के लिए बहुत संपत्ति रखी है, चैन कर, खा पी और सुख से रह। परंतु Parmeshwar ne उससे कहा कि हे मूर्ख, इसी रात तेरा प्राण तुझसे ले लिया जाएगा, तब जो कुछ तूने इकट्ठा किया है वह किसका होगा।
इसी रात तेरा प्राण तुझसे ले लिया जाएगा। इस व्यक्ति के मन में किसी के प्रति कोई भी भावना नहीं थी, कोई भी चिंता नहीं थी। कहीं भी वो अपने परिवार के बारे में, मित्रों के बारे में, रिश्तेदारों के बारे में, गरीबों के बारे में कहीं नहीं सोचता। ये सिर्फ एक ही चीज के बारे में सोचता था, एक ही व्यक्ति के बारे में, और वो था अपने आप के बारे में। इतनी सफलता उसको मिली, इतनी उसने प्लानिंग की, लेकिन वो एक और रात जी नहीं पाया। परमेश्वर ने कहा, आज ही रात तेरा प्राण तुझसे ले लिया जाएगा। और इस समय यह भी बात याद आती है कि हर व्यक्ति को अपने मृत्यु के दिन के लिए, जो हमें नहीं मालूम कब आएगा, उसके लिए तैयार हो जाना चाहिए, क्योंकि मृत्यु बता के नहीं आती। समय नियुक्त है, लेकिन हमें नहीं पता। इसलिए मनुष्य को चाहिए कि वो अपने पापों में ना मर जाए, अपने अपराधों की स्थिति में ना मर जाए, क्योंकि पापों में मरना एक भयानक बात है। नरक का सीधा रास्ता है, जहाँ पर रोना और दांतों का पीसना है, जहाँ की आग नहीं बुझती, जहाँ का कीड़ा नहीं मरता। लेकिन परमेश्वर, उसने हमारे बारे में कितनी चिंता की। हमने दो उदाहरण देखे, उस मोहल्ले में रहने वाला कंजूस और ये अमीर किसान। और कई मनुष्यों का हाल यही होता है, वो अपने बारे में ही सोचते हैं, ज्यादा से ज्यादा अपने परिवार के बारे में सोचते हैं। लेकिन हम परमेश्वर को देखते हैं, वो कैसे सोचता है। परमेश्वर ने नहीं चाहा कि मनुष्य नाश हो जाए, उसे क्या पड़ी थी, लेकिन क्योंकि उसने हमें अपनी समानता में बनाया है, हमारी सृष्टि की है, उसको मेरे और आपकी चिंता थी। और इसलिए परमेश्वर ने अपने पुत्र को इस धरती पर भेजा। वो एक कुंवारी के जरिए उसने जन्म लिया, एक गरीब परिवार में पैदा हुआ और कलवरी के क्रूस पर हमारे पापों और अपराधों और पापों की सजा को लेते हुए वो क्रूस पर चढ़ गया। तीन किलो के जरिए उसको क्रूस पर टांग दिया गया। लोग सोच रहे थे हम उसे सता रहे हैं, लेकिन वास्तव में वो जगत के पापों के लिए अपना बलिदान दे रहा था। एक मेमने के समान वो वध हो गया, उसका लहू बह गया।
अपने सर पर उसने वो कांटों का मुकुट पहन लिया, अर्थात हमारे श्राप को अपने ऊपर उठा लिया। और यही नहीं, वो तीसरे दिन मृतकों में से जी उठा। ऐसे महान पवित्र निस्वार्थ प्रेम को नजरअंदाज ना करें। जब क्रूस पर था तब भी उस दर्द में, पीड़ा में, वेदना में उसने मेरे और आपके बारे में सोचा, पिता इन्हें क्षमा कर, ये नहीं जानते ये क्या कर रहे हैं। तो इसलिए परमेश्वर के प्रेम की तरफ देखें, उस कलवरी के क्रूस के बलिदान पर विचार करें कि सृष्टिकर्ता ने कितना कुछ मुझे और आपको बचाने के लिए दे दिया। Prabhu Yeshu आपको आशीष दे।